दोस्तों, आप लोगों ने तो सुना ही होगा, नेवला सांप को मार देता है और उसको ज़िंदा भी कर सकता है, क्योंकि वह वह दवाई जानता है, वह जड़ी बूटी जानता है, इसको ला करके सांप को सूंघा देता है तो वो ज़िंदा हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने ये सुना ही होगा। जी हाँ दोस्तों, ऐसा होता है। तो आज आपको मैं ऐसा चमत्कारिक पौधा दिखाऊंगा जिसमें से क्या होता है कि दोस्तों, गांव में एक कहावत होती है या रीति रिवाज माने या भ्रम माने कि किसी भी सांप या सर्प होता है, धोखेधड़ी से अगर हमारा उसके ऊपर पैर पड़ जाता है तो अगर हम लोग उसको कचर जाते हैं या दब जाता है तो वो क्या करता है, वो अपना बदला लेने घर पर आता है। दोस्तों क्या सही होता है आप लोग कमेंट में बताइएगा, हमको तो नहीं लगता है। फिर भी उसके लिए मैं एक दवा लेकर आया हूँ जिसको आप लोग यूज़ करेंगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपको सांप छू भी नहीं सकेगा, आपसे दूर दूर हटेगा। दोस्तों क्या करना है, कौन सा पौधा है, आप लोग वीडियो में देख रहे हैं कि ये पौधा कुछ इस तरह से है, आपके जंगलों में पाया जाता है और इसमें से फूल भी बहुत अच्छा खिलता है दोस्तों। पर ये अभी छोटा है इसलिए इसमें फूल नहीं दिखाई दे रहा है। इसमें नीचे की तरफ एक कंद पाया जाता है, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं, ये कुछ इस तरह से कंद होता है। और इसी कंद को हमको क्या करना पड़ता है, एक ताबीज़ बना करके अपने हाथ में या गले में पहनना होता है। जब हम किसी सांप को छू जाते हैं, गलती से या मार देते हैं, तब जाके इसको पहनना पड़ता है। दोस्तों मेरे यहाँ तो इसको करियारी के नाम से जाना जाता है। और ये देख रहे हैं दोस्तों, जो इसका मतलब सीर टाइप का बना है तो एकदम सांप जैसे दिख रहा है, ये देखिए दोस्तों। और अगर आप इसको अच्छे से निकालेंगे ज़मीन से तो और अच्छा दिखाई देता है। अभी ये छोटा था, बरसात का सीज़न चल रहा है इसलिए अभी अच्छे से नहीं दिख रहा, फिर भी देखने में बढ़िया लग रहा है। तो आप लोग इसको क्या करेंगे, शनिवार या रविवार के दिन इसको अपने मतलब लाल कपड़े के साथ में इसके कंध को बांध लेना है अपने हाथ में और ताबीज़ बना के रखना है, तो आपको सांप नहीं छुएगा। दोस्तों जैसे कि कंध देख रहे हैं, इसी को आप लोग बांधेंगे। दोस्तों ये जंगलों में बड़े ही आसानी से मिल जाता है। आप लोग फ़ोटो का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और हालांकि आप लोग देखे भी होंगे जंगलों में इसको कुछ बहुत ही आसानी से मिल जाता है। बहुत अच्छा पौधा है और बहुत सारे लोग तो इसको फ्लावर्स के रूप में यूज़ करते हैं और बहुत अच्छे इसमें फूल खिलता है। और दोस्तों बहुत ही यह चमत्कारिक पौधा है। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ दोस्तों कि अगर आप इसको लिए तो जा कर के उसके बिल में हाथ डालें या फिर हो तो पकड़ने की कोशिश करें तो वो काट देगा, फिर आप लोग हम गंदा कमेंट करेंगे और आप इसमें जान भी जा सकती हो, तो इसे जोखिम में ना करें। आप लोग अगर समस्या में हैं तो समस्या का समाधान करने के लिए है, ना कि किसी की एक्टिंग दिखाने के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।